रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थककर यूं ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी, मिलने का मज़ा भी आएगा। भारतीय सेना की तैयारी करने वाले सभी भाइयों को मेरा नमस्कार। गुड इवनिंग। मैं कक्षा सेकंड की छात्रा आपके सामने एक विचार लेके उपस्थित हूँ, जो इस प्रकार कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अर्थात हमें हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए। Thank you.
हाँ जी, चलिए माइक हमें दे दीजिए, हम पढ़ाते हैं, आप जाइए, ठीक है। हेलो भाई दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? सर जमे हैं हिंदुस्तान के सभी कर्म योद्धाओं को मेरा नमस्कार। और आपको ये मोटिवेशन कोटेशन कैसे लगी इस बच्चे को कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना, क्योंकि आपके कमेंट्स अभी यही पड़ेगी पूरा सेशन देखने के बाद। मेरे दोस्त, जब भी हम आपको पढ़ाते हैं तो हमारे पास ही रहती है, और जो हम आपको मोटिवेशन कोटेशन जो सुनाते हैं दिन भर में उसको बार बार ये रिपीट करती है, जो नहीं आता है वो हमें पूछते हैं। और बहुत सारे कंपटीशन के क्वेश्चन आपके आर्मी के इन्हें याद भी हो गया मेरे दोस्त, कहती है कि लेफ्टिनेंट बनूंगी, ठीक है मेरे दोस्तों। तो हम फाइनली बात करते हैं आज के सेशन की। इस सेशन के अंदर दोस्तों हम आपको भारतीय सेना का माडल टेस्ट पेपर करवाएंगे। जीके, जीएस, मैथ, रीजनिंग के सभी क्वेश्चन इसमें इंक्लूड होंगे। बहुत ही अच्छा, शानदार और लाजवाब दोस्तों ये माडल टेस्ट पेपर है। इसके अंदर आप देख सकते हो सामान्य ज्ञान के पंद्रह क्वेश्चन, सामान्य विज्ञान के पंद्रह क्वेश्चन, मैथ्स के पंद्रह क्वेश्चन और दोस्तों रीजनिंग के पांच क्वेश्चन इस सेशन के अंदर होंगे मेरे दोस्त। टोटल क्वेश्चन है ये मेरे दोस्त पचास क्वेश्चन होंगे और इसका टारगेट है ये मेरे दोस्त आपका, इसका जो टारगेट रहेगा ये फोर्टी प्लस का रहेगा। अगर आप मेरे दोस्त इसके अंदर फोर्टी प्लस कर देते हो, जो 28 जून का मेरे दोस्त आपका जो एग्जाम होगा उसके अंदर आराम से आप मेरे दोस्त फोर्टी प्लस ही करके आओगे। और उसके अंदर आप अगर थर्टी एट प्लस करके आ गए ना मेरे दोस्त, तो सिलेक्शन आपका डेफिनेटली होगा, ये आप मान के चलिए। और जिस दोस्त ने अभी तक अपने A R O B R O में कांटेक्ट नहीं किया है तो वो जल्दी से जल्दी मेरे दोस्त कांटेक्ट करे, क्योंकि बहुत से लड़के हैं जो जुलाई के भरोसे अभी बैठे हैं घर के अंदर, पढ़ाई नहीं कर रहे हैं। मैं आपको बार बार कह रहा हूं मेरे दोस्त, आर्मी है ये अपने हिसाब से चलती है, अपने हिसाब से नहीं चलती, ये आपको ध्यान रखना है। ये कभी कुछ भी करवा सकती है, ये आप मान के चलिए, ठीक है। तो एग्जाम है ये आपका 28 जून को होगा, इसे आप एक बार कंफर्म और कीजिए अपने एआरओ या बीआरओ करके। और कंफर्म होने के बाद मेरे दोस्त जोश जुनून के साथ लग जाए, क्योंकि अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, बस कुछ ही दिनों की बात है। उसके बाद मेरे दोस्त आपका सपना पूरा हो जाएगा। तो हम ज़्यादा बातें ना करते दोस्तों, फाइनली अपने सेशन की तरफ बढ़ते हैं। पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना मेरे दोस्त, क्योंकि हम जीके के ऑप्शंस के बारे में भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि आज हमने बहुत ही अच्छे शानदार लाजवाब क्वेश्चन दोस्तों इंक्लूड किए हैं। तो यार पुनः सभी नौजवानों को मेरा जय हिंद। जिस दोस्त ने लाइक नहीं किया है तो प्लीज आपसे निवेदन है, आप सेशन को लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि हमें मोटिवेट मिले, हमें एनर्जी मिलती है दोस्तों जब आप एक लाइक करते हो। और अगर हम ऊर्जा वाहन रहेंगे तो आपका एग्जाम भी बहुत ही शानदार होगा, क्योंकि आपको एक से बढ़कर एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा जो कि आपके एग्जाम में जो का त्यों रिपीट होगा। तो फाइनली दोस्तों हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। ध्यान लगा के सुनिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है मेरे दोस्त, पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, प्यासी भूमि का देश किसे कहा जाता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है मेरे दोस्त। चीन, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या म्यांमार, ये बताइए। ऑप्शंस को अच्छी तरीके से रीड कीजिए और एक भी क्वेश्चन मेरे दोस्त आपका गलत नहीं होना चाहिए, सोच समझ के आंसर देना है। एक बटा तीन यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होगी। पूरा सेशन देखने के बाद आपको काट कूट के बताना है आप इसमें मेरे दोस्त कितने क्वेश्चन राइट करते हो। बिल्कुल इसका राइट आंसर जो दोस्त ऑप्शन सी बता रहा है ऑस्ट्रेलिया, वाकई में उसकी तैयारी बहुत ही अच्छी है, सराहनीय है, बहुत अच्छा मेरे दोस्त। अब ध्यान लगा के सुनिए, आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनता है मेरे दोस्त, एशिया का मरीज किसे कहा जाता है? दोबारा सुनिए, एशिया का मरीज किसे कहा जाता है? तो दोस्तों चीन को कहा जाता है एशिया का मरीज। दोस्तों आपके एग्जाम के अंदर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, काला या अंध महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? तो मेरे दोस्त अफ्रीका महाद्वीप को काला या अंध महाद्वीप कहा जाता है। Indain army एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है मेरे दोस्त, ध्यान रखना। आपके एग्जाम के अंदर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है मेरे दोस्त, स्वर्णिम पेगोडा का देश किसे कहा जाता है? स्वर्णिम पेगोडा का देश किसे कहा जाता है? तो मेरे दोस्त ध्यान रखना, म्यांमार को स्वर्णिम पेगोडा का देश कहा जाता है। जितने भी अदर फैक्ट बोले ईमानदारी से नोट कर लेना मेरे दोस्त, जो आपको गलती से नहीं आता है। पूरा सेशन देखने के बाद इतना कंटेंट आपके पास हो जाएगा जो कि आपके एग्जाम में जो का त्यों रिपीट होगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़ना मेरे दोस्त। यहाँ पर क्वेश्चन में आपको पूछा है मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे, ये आपको बताना है। जी शंकर कुरूप, खान अब्दुल गफ्फार खान, इंदिरा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री। दिमाग लगाइए अपना और इसका राइट आंसर दीजिए। और आप सभी के बहुत से कमेंट आते हैं कि सर एग्जाम पास में आ रहा है, माइंड फ्रेशर बढ़ रहा है। मेरे दोस्त मैं आपको बार बार कहता हूं, बस यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट होंगे क्योंकि आपको वक्त मिला है। क्वेश्चन एग्जाम का पैटर्न वही रहेगा, आपका लेवल हार्ड होगा, लेकिन मेरे दोस्त आपको हमने इतनी अच्छी शानदार लाजवाब तैयारी करवा दी है कि आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम में बाहर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना है। तीस में से एक दो क्वेश्चन अलग आ सकते हैं, बाकी आपको सेम मिलेंगे मेरे दोस्त। इसका राइट आंसर जो दोस्त ऑप्शन डी बता रहा लाल बहादुर शास्त्री, वो बिल्कुल सही बता रहा। बहुत अच्छा मेरे दोस्त, बिल्कुल दोस्तों आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनता है, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन है? तो दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम व्यक्ति जी शंकर कुरूप थे। ये आपको ध्यान रखना है, नहीं पता तो नोट कर लेना मेरे दोस्त। आपके एग्जाम में दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन बनता है, भारत रत्न प्राप्त करता प्रथम विदेशी कौन थे? तो दोस्तों भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी थे मेरे दोस्त खान अब्दुल गफार का। ये आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन बनता है, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो दोस्तों ये थी इंदिरा गांधी। और भारत के प्रथम महिला प्रधानमंत्री भी दोस्तों इंदिरा गांधी थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, विश्व का आदि महाकाव्य किसे कहा जाता है? ये बताना है। क्वेश्चन आज थोड़ी बहुत हमने दोस्तों घुमा के लिए हैं, देखते हैं आपकी तैयारी कैसी है। विश्व का आदि महाकाव्य किसे कहा जाता है? महाभारत, रामायण, पृथ्वीराज रासो या उपरोक्त सभी। ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, इसका राइट आंसर बताना है। विश्व का आदि महाकाव्य किसे कहा जाता है? बहुत से लड़के कंफ्यूज हो रहे हैं मेरे दोस्त। इसका राइट आंसर ओनली जो ऑप्शन बी बता रहे हैं रामायण, वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। रामायण वाल्मीकि ने लिखी थी, ये आपको ध्यान रखना है। और विश्व का आदि महाकाव्य मेरे दोस्त रामायण को ही कहा जाता है, नोट कर लेना जिसको नहीं पता है तो। संसार का अगर हम सबसे बड़ा महाकाव्य की बात करें तब मेरे दोस्त आपको महाभारत करके आना है। महाभारत वेद व्यास जी ने लिखी थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, जरा ध्यान लगा के सुनिए मेरे दोस्त। और बहुत से लड़के उस क्वेश्चन को गलत भी करके आते हैं, ध्यान लगा के सुनिए। क्वेश्चन ऐसे बनता है मेरे दोस्त, हिंदी का प्रथम बड़ा महाकाव्य कौन सा था? तो दोस्तों हिंदी का प्रथम बड़ा महाकाव्य था दोस्तों पृथ्वीराज रासो, ये आपको ध्यान रखना है। चंद्र बरदाई ने यह लिखा था। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, नेलम्बो न्यूसीफेरा गार्डन किसका वैज्ञानिक नाम है? ये आपको बताना है। कमल, मोर, बाघ या आम, ये बताइए नेलम्बो न्यूसीफेरा गार्डन किसका वैज्ञानिक नाम है? ये बताइए। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है मेरे दोस्त। बिल्कुल जो दोस्त ऑप्शन ये बता रहा कमल, वो बिल्कुल सही बता रहा, बहुत अच्छा मेरे दोस्त। ध्यान रखना राष्ट्रीय पुष्प भी कमल है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो राष्ट्रीय पुष्प मेरे दोस्त कमल है और इसका वैज्ञानिक नाम नेलम्बो न्यूसीफेरा गार्टन है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करें कि राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है तो मेरे दोस्त राष्ट्रीय पक्षी आप सभी को पता है कि मोर है, लेकिन मेरे दोस्त इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है मेरे दोस्त पावो क्रिस्टेसिस, ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों राष्ट्रीय पशु है बाघ, ध्यान रखना राष्ट्रीय पशु है बाघ और इसका वैज्ञानिक नाम है मेरे दोस्त पैंथेरा टाइग्रस, ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है राष्ट्रीय फल कौन सा है? तो मेरे दोस्त राष्ट्रीय फल है आम और इसका वैज्ञानिक नाम है मेरे दोस्त मैंजीफेरा इंडिका, ये आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, निम्न में से सबसे पुराना एवं कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? ये बताना है। सबसे पुराना एवं कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? मुंबई, चेन्नई, विशाखापट्टनम या कांडला। और दोस्तों मैं आप सभी को ये भी बता देता हूं, आपके एग्जाम में जीके, जीएस, मैथ और रीजनिंग हम एक बार यहां पर लिख के आपको समझाते हैं मेरे दोस्त। जीके, जीएस और मेरे दोस्त मैथ्स, ठीक है, मैथ्स और मेरे दोस्त रीजनिंग, इनमें से आपको मतलब रीजनिंग को तो आप मैथ में इंक्लूड कर दीजिए। इन तीन चैप्टर में से आपके मेरे दोस्त मान के चलिए एक चैप्टर ऐसा आएगा जो थोड़ा बहुत डिफिकल्ट आएगा। अब आपका नसीब काम करता है कि आपको कौन सा पार्ट डिफिकल्ट मिलता है, क्योंकि हम बहुत से दिनों से देखते हैं एक पार्ट, चाहे आप जीके का मान लीजिए, चाहे आप जीएस का मान लीजिए, चाहे आप मैथ्स का मान लीजिए, एक पार्ट आपको थोड़ा हटके मिलेगा। बाकी आपको दो पार्ट मेरे दोस्त ऐसा मिलेगा कि आपको ऐसा नहीं लगेगा कि हम आर्मी का एग्जाम दे रहे हैं। एक पार्ट थोड़ा लेवल का आएगा, इसलिए आप थोड़ी बहुत अपनी तैयारी को अच्छी रखिए मेरे दोस्त, स्ट्रांग रखिए, ठीक है, क्योंकि बस कुछ ही दिनों के बाद है सपना आपका पूरा होने वाला है मेरे दोस्त। तो हम बात करते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त, एक बार बताइए इसका right answer option B Chennai. Option B जो दोस्त बता रहा है चेन्नई, वो बिल्कुल सही बता रहा है दोस्तों। सबसे पुराना एवं कृत्रिम बंदरगाह दोस्तों चेन्नई है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है देश का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है, तो दोस्तों देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है मुंबई बंदरगाह। आपके एग्जाम के अंदर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। देश का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है, तो मेरे दोस्त देश का सबसे गहरा बंदरगाह है विशाखापट्टनम, ये आंध्र प्रदेश में है, ये भी आप ध्यान रखना दोस्तों। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है किस बंदरगाह को जवारीय बंदरगाह कहा जाता है, तो मेरे दोस्त कांडला बंदरगाह जो कि गुजरात में स्थित है, इसे दोस्तों जवारीय बंदरगाह कहा जाता है। बात करते हैं मेरे दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है विश्व भारतीय विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? कुमार गुप्त, रविंद्रनाथ टैगोर, लॉर्ड चेम्सफोर्ड या इनमें से कोई नहीं। ये बताइए विश्व भारतीय विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? बिल्कुल इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन बी बता रहा है आरएनटी रविंद्रनाथ टैगोर, वो बिल्कुल सही बता रहा। बहुत अच्छा, वाकई में आपकी तैयारी सराहनीय है मेरे दोस्त। बिल्कुल आपके एग्जाम के अंदर दोस्तों क्वेश्चन आता है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? दोबारा सुनिए, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों कुमार गुप्त ने की थी नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना। और मेरे दोस्त अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना दोस्तों लॉर्ड चेम्सफोर्ड ने की थी अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना, यह आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त स्थायी बंदोबस्त के जन्मदाता किसे कहा जाता है? ये बताना है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। स्थायी बंदोबस्त के जन्मदाता बताना है। Lord Cornwallis, Robert Clive, Lord Curzon, Lord Wavell. ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है।
बिल्कुल इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन ए बता रहा है लॉर्ड कॉर्नवालिस, वो बिल्कुल सही बता रहा है दोस्तों। स्थायी बंदोबस्त के दोस्तों जन्मदाता लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। बहुत अच्छा दोस्तों, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनता है, ध्यान लगा के सुनिए। बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना किसने की? तो दोस्तों बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना रॉबर्ट क्लाइव ने की थी, ये आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है मेरे दोस्त, बंगाल का विभाजन किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? तो दोस्तों मेरे दोस्त लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। ध्यान रखना मेरे दोस्त, लॉर्ड वेवेल के समय कैबिनेट मिशन भारत आया था सन 1946। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, यक्षगान लोक नृत्य किस राज्य का है? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। यक्षगान लोक नृत्य आपको बताना है। बिल्कुल केरल, सॉरी कर्नाटक, ऑप्शन जो बी बता रहा है यक्षगान कर्नाटक, वो बिल्कुल सही बता रहा है। दोस्तों एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है, मोहिनीअट्टम या कथकली लोक नृत्य किस राज्य का है? तो दोस्तों मोहिनीअट्टम और कथकली है, ये मेरे दोस्त केरल का है। कुचिपुड़ी दोस्तों आंध्र प्रदेश का है और भरतनाट्यम है ये मेरे दोस्त तमिलनाडु का है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपको सेशन वाकई में पसंद आ रहा है तो मेरे दोस्त आप सेशन को प्यार से दिल से लाइक कीजिए, ताकि हमें भी मोटिवेट मिले और हम आपको और अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराते रहिए दिन प्रतिदिन, ताकि आपके सफलता के अंदर मेरे दोस्त कोई दिक्कत ना हो। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, यूएनओ के वर्तमान सदस्य देशों की संख्या आप सभी को बताना है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, अच्छे तरीके से रीड कीजिए और सोच समझ के आंसर देना है मेरे दोस्त। वर्तमान में सदस्य देशों की आपको संख्या बतानी है कितनी है। इससे पहले हम आपको यूएनओ के बारे में थोड़ा मैटर बता देते हैं। यूएनओ अर्थात संयुक्त राष्ट्र संघ, जिसकी स्थापना मेरे दोस्त 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। वर्तमान में इसके सदस्य आपको बताना है। वर्तमान में इसका अध्यक्ष एंटोनियो गुटेरेस जो कि पुर्तगाल से बिलोंग करता है। यूएनओ का मुख्यालय मेरे दोस्त संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय है ये मेरे दोस्त न्यूयॉर्क के अंदर है। 10 इसके अस्थायी देश होते हैं और 5 है ये मेरे दोस्त इसके स्थायी सदस्य देश होते हैं। बिल्कुल इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन सी बता रहा है एक सौ तिरानवे, वो बिल्कुल सही बता रहा है दोस्तों। एक सौ तिरानवा जो सदस्य देश है उसका नाम है दक्षिण सूडान, ये भी आप ध्यान रखना रखना यूएनओ में दोस्तों ध्यान रखना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बोल रहा हूं मैं, जरा ध्यान लगा के सुनिए। यूएनओ में दोस्तों हिंदी में भाषण देने वाला प्रथम व्यक्ति था अटल बिहारी वाजपेयी, ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रमों का पिता किसे कहा जाता है? ये आपको बताना है। Doctor APJ Abdul Kalam, doctor Homi Jehangir Bhabha, Pandit Jawaharlal Nehru, या इनमें से कोई नहीं। ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है।
बिल्कुल इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन बी बता रहा है डॉक्टर होमी जहांगीर बाबा, वो बिल्कुल सही बता रहा है, बहुत अच्छा। दोस्तों मिसाइल मैन का जनक है ये मेरे दोस्त एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद को कहा जाता है। और आपके एग्जाम के अंदर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, पंचवर्षीय योजना की शुरुआत किसके काल में हुई थी? तो दोस्तों पंचवर्षीय योजना की शुरुआत दोस्तों भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल में सन उन्नीस सौ इक्यावन में दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी, ये आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, गिरनार की पहाड़ियाँ किस राज्य में है? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात या उत्तराखंड? ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। गिरनार की पहाड़ियां आपको बतानी है, बिल्कुल गुजरात, ऑप्शन सी जो बता रहा वो बिल्कुल सही बता रहा, बहुत अच्छा। अब हम बाकी ऑप्शनों के बारे में अच्छे तरीके से बोलते हैं, आप ध्यान लगा के सुनिए और अपने मोबाइल फोन के वॉल्यूम को बढ़ा लीजिए मेरे दोस्त। क्वेश्चंस में आपको कहता हूं एक से बढ़कर एक देखने को मिलेगा। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है मेरे दोस्त, मैकाल पठार किस राज्य में है? दोबारा सुनिए, मैकाल पठार किस राज्य में है? तो दोस्तों छत्तीसगढ़ में है मैकाल पठार। और दोस्तों सतपुड़ा की पहाड़ी है यह मेरे दोस्त मध्य प्रदेश में है। और आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है नंदा देवी शिखर किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों नंदा देवी है ये दोस्तों उत्तराखंड में स्थित है, ये आपको नोट करना है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है विजय स्तंभ स्थित है चित्तौड़गढ़, खेतड़ी, मदुरई या अजमेर? ये बताइए विजय स्तंभ स्थित है, ये बताना आपको, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। <clears throat> बिल्कुल ऑप्शन ए इसका राइट होगा भाई, ऑप्शन ए चित्तौड़गढ़ बता रहा हो, बिल्कुल सही बता रहा। विजय स्तंभ है ये दोस्तों चित्तौड़गढ़ में स्थित है, चित्तौड़गढ़ दोस्तों राजस्थान में है, ये आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है दोस्तों तांबा के लिए प्रसिद्ध है, तो मेरे दोस्त खेतड़ी है, ध्यान रखना खेतड़ी तांबा के लिए प्रसिद्ध है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। और एग्जाम में क्वेश्चन आता है मीनाक्षी मंदिर स्थित है, तो दोस्तों मीनाक्षी मंदिर मदुरई तमिलनाडु में स्थित है। और आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है पुष्कर झील या अढ़ाई दिन का झोपड़ा स्थित है, तो मेरे दोस्त पुष्कर झील और अढ़ाई दिन का झोपड़ा है ये दोस्तों अजमेर में स्थित है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त चीन का कटोरा किसे कहा जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है मेरे दोस्त, चीन का कटोरा किसे कहा जाता है? आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश या बंगलुरु? ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है मेरे दोस्त। बिल्कुल चीन का कटोरा ऑप्शन सी जो बता रहा है उत्तर प्रदेश, वो बिल्कुल सही बता रहा, बहुत अच्छा। आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनता है मेरे दोस्त चावल का कटोरा किसे कहा जाता है? तो दोस्तों चावल का कटोरा आंध्र प्रदेश को कहा जाता है, धान की डलिया छत्तीसगढ़ को कहा जाता है और दोस्तों बगीचों का शहर बेंगलुरु को कहा जाता है, ये भी आप ध्यान रखना। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त राजस्थान की राजधानी है, कैपिटल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा मेरे दोस्त, रांची, जयपुर, शिमला या गांधीनगर, ये बताइए राजस्थान की कैपिटल आप सभी को बताना है।
बिल्कुल ऑप्शन बी जयपुर, ऑप्शन जो बी बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा। बहुत अच्छा मेरे दोस्त, बहुत अच्छा। दोस्तों झारखंड की राजधानी है रांची, हिमाचल प्रदेश के हमारे दोस्त शिमला और गुजरात की है गांधीनगर। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? सिनेमा, संगीत, वीरता या खेल प्रशिक्षक? ये बताइए ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? बिल्कुल बहुत अच्छा ऑप्शन है इसका राइट होगा सिनेमा। जो सिनेमा बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा है। दोस्तों एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनता है ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो मेरे दोस्त ग्रैमी पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। परमवीर चक्र मेरे दोस्त वीरता के क्षेत्र में दिया जाता है और द्रोणाचार्य पुरस्कार है ये मेरे दोस्त खेल प्रशिक्षक के क्षेत्र में दिया जाता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? रासायनिक, विद्युत, औष्णीय या इनमें से कोई नहीं? ये आपको बताना है। क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, भाग के अंदर है ये दोस्तों पंद्रह क्वेश्चन जीएस के पूछे जाते हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन ए बता रहा है रासायनिक ऊर्जा, वो बिल्कुल सही बता रहा है दोस्तों। सेल के अंदर रासायनिक ऊर्जा पाई जाती है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त पानी की ऊपरी परत अगर जमने वाली हो तो तल छटी का तापमान क्या होगा? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, आठ डिग्री सेंटीग्रेड, चार डिग्री सेंटीग्रेड या मेरे दोस्त सौ डिग्री सेंटीग्रेड, ये आपको बताना है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। बिल्कुल इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन सी बता रहा है चार डिग्री सेंटीग्रेड, वो बिल्कुल सही बता रहा है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त पास्कल किसका मात्रक है? ताप, उष्मा, दाब या इनमें से कोई नहीं, ये बताइए। बिल्कुल ऑप्शन सी दाब बता रहा है, वो बिल्कुल सही बता रहा है दोस्तों, दाब का मात्रक है पास्कल। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त मनुष्य जब सांस छोड़ता है तो कौन सी गैस निकलती है? ये आपको बताना है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है मेरे दोस्त, सोच समझ के आंसर देना है इसका। बिल्कुल option D CO two carbon dioxide बता रहा है, वो बिल्कुल सही बता रहा है दोस्तों, बहुत अच्छा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त कौन सा रक्त समूह है सर्वदाता कहलाता है? ए बी, ए, ओ या बी, ये बताइए कौन सा रक्त समूह है सर्वदाता कहलाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बिल्कुल ऑप्शन सी इसका राइट होगा मेरे दोस्त, और रक्त समूह सर्वदाता कहलाता है और ए बी है ये मेरे दोस्त सर्वग्राही कहलाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त पानी का रासायनिक सूत्र क्या है? D two O, C O two, H two O या एन टू ओ, ये बताइए। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है मेरे दोस्त। पानी का रासायनिक सूत्र बिल्कुल H two O, option C जो दोस्त बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा है। दोस्तों एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है कि भारी पानी का सूत्र क्या है, तो मेरे दोस्त भारी पानी का सूत्र है D two O, deuterium oxide, और इसकी खोज ही इसकी खोज मेरे दोस्त एच सी यूरे ने की थी, यह आपको ध्यान रखना है। और नाइट्रिक ऑक्साइड का रासायनिक सूत्र एन टू ओ होता है भाई, ठीक है।
बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। बेरियम का प्रतीक चिन्ह क्या है? B A, B R, B या डब्ल्यू। रासायनिक सिंबल आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त। बेरियम का प्रतीक चिन्ह आपको बताना है। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। बिल्कुल ऑप्शन ओनली जो दोस्तों ऑप्शन ए बता रहा है, बी ए, वो बिल्कुल सही बता रहा है। इसका मेरे दोस्त बेरियम का रासायनिक जो सूत्र होता है यह मेरे दोस्त B A S O four होता है। जिस दोस्त को नहीं पता नोट कर लेना, और आपके एग्जाम के अंदर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है मेरे दोस्त। टंगस्टन का रासायनिक सिंबल क्या होता है? तो मेरे दोस्तों टंगस्टन का होता है डब्लू। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त क्लोरोफिल में क्या नहीं होता? कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम या पोटेशियम। यह बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। क्लोरोफिल में क्या नहीं होता? बिल्कुल ऑप्शन ए इसका राइट होगा, क्लोरोफिल के अंदर कैल्शियम नहीं होता मेरे दोस्त। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त तारों का चमकना किसके कारण होता है? ये आपको बताना है। प्रकाश के विवर्तन के कारण, प्रकाश के अपवर्तन के कारण, या प्रकाश के परावर्तन के कारण, या मेरे दोस्त प्रकाश के व्यतिकरण के कारण। ये बताइए तारों का चमकना। बिल्कुल बहुत अच्छा ऑप्शन बी, प्रकाश के अपवर्तन के कारण दोस्तों तारे हैं ये रात्रि को दोस्तों टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त ईंधन की अवस्था होती है द्रव, ठोस, गैस या सभी। ये बताइए ईंधन की अवस्था होती है तो दोस्तों ईंधन की है ये तीनों अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव, गैस, अर्थात इसका राइट आंसर ऑप्शन जो दोस्त डी बता रहा है उपरोक्त सभी, वो बिल्कुल सही बता रहा है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त प्रोकैरियोटिक्स सेल में क्या नहीं पाया जाता? न्यूक्लिक अम्ल, डीएनए, कोशिका भित्ति या केंद्रक कला। ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। बिल्कुल बहुत अच्छा ऑप्शन इसका राइट होगा ऑप्शन डी केंद्रक कला। ऑप्शन जो डी बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त पौधे अपना भोजन किससे बनाते हैं? पानी, कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य के प्रकाश से। ये बताइए। बिल्कुल इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, सूर्य के प्रकाश से बनाते हैं मेरे दोस्त पौधे अपना भोजन। बहुत अच्छा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त ब्रह्मांड में हाइड्रोजन का कितना प्रतिशत पाई जाती है? ब्रह्मांड में हाइड्रोजन है ये कितने प्रतिशत पाई जाती है? अठहत्तर परसेंट, इक्कीस परसेंट या पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत या इकहत्तर परसेंट। ये बताइए, क्वेश्चन बहुत ही शानदार लाजवाब क्वेश्चन है। लेकिन इससे पहले जितने भी नौजवान जो मेरे को सुन पा रहे हैं और जो दिन भर में सुनेंगे, आपसे निवेदन है एक बार प्यार से दिल से सेशन को जिस दोस्त ने लाइक नहीं किया लाइक कीजिए, क्योंकि मेरे दोस्त जितने लोग आप लाइव रहते हो ना उतने आप लाइक नहीं करते हो, ये आपकी सबसे बड़ी गलती है। तो इसे आप सुधारिए और जल्दी से लाइक कीजिए मेरे दोस्त, ताकि हमें मोटिवेट मिले और हम आपको और अच्छी तैयारी करवाएं मेरे दोस्त, क्योंकि अब आपका सपना पूरा होने वाला है मेरे दोस्त।
बिल्कुल इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, इकहत्तर परसेंट, सेवेंटी वन परसेंट दोस्तों ब्रह्मांड के अंदर अर्थात सूर्य के अंदर है यह हाइड्रोजन पाई जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। 78 नहीं होगा दोस्तों, 78 है ये वायु के अंदर नाइट्रोजन का प्रतिशत होता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है वायु में नाइट्रोजन कितने प्रतिशत पाई जाती है, तब मेरे दोस्त आपको 78 प्रतिशत अठहत्तर परसेंट करके आनी है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना होता है, तो वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत ट्वेंटी वन इक्कीस परसेंट होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशत है ये मेरे दोस्त पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत होता है, ये आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, अंतःस्रावी ग्रंथि क्या स्रावित करती है? साइटोप्लाज्मा, न्यूक्लिक एसिड, विटामिन या हार्मोन? ये बताइए अंतःस्रावी ग्रंथि क्या स्रावित करती है? बिल्कुल हार्मोन, ऑप्शन डी इसका राइट होगा। अंतःस्रावी ग्रंथि मेरे दोस्त हार्मोन उत्पन्न करती है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, यदि इलेक्ट्रॉन को आवेशित किया जाए या आवेश को घटाया जाए तो यह क्या होगा? आवेशित, उदासीन, अपघटित या अविघटित? यह बताइए। क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है मेरे दोस्त, टेक्निकल के लिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये। इसका right answer only option B उदासीन होगा मैं मेरे दोस्त, ध्यान रखना, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट सेशन की। नेक्स्ट सेशन पार्ट सी के अंदर दोस्तों मैथ्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं पंद्रह और पांच क्वेश्चन मेरे दोस्त रीजनिंग के पूछे जाते हैं, ठीक है। और इसी अकॉर्डिंग मेरे दोस्त आपके एग्जाम में मैथ पूछी जाएगी और आपको इसी जोश और जुनून के साथ पढ़ना है मेरे दोस्त, तभी आपको सफलता मिलेगी। कहते हैं कि बिना मेहनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते, बिना मेहनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते, ढूंढ लेना अंधेरों में अपनी मंजिल, जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते मेरे दोस्त। इसी जोश और जुनून के साथ आपको अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखना है। बस कुछ ही दिनों की बात है, उसके बाद आपके शरीर पे indain army की वर्दी होगी मेरे दोस्त। क्वेश्चन कहता है यदि किसी वर्ग का क्षेत्रफल एक सौ चौवालीस वर्ग मीटर है तो उसकी भुजा कितनी होगी? ऑप्शन आपके सामने है। पहले मेरे दोस्त आप अपनी कॉपी के अंदर मिलाइए, अगर फिर आपको गलती से नहीं आता है तो आपका ध्यान बिल्कुल सामने होना चाहिए। अगर मेरे दोस्त मैं आपसे कहूंगा कि बताइए मेरे दोस्ती वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करने का फार्मूला क्या होता है, तो आप कहोगे सर भुजा स्क्वायर होता है वर्ग का क्षेत्रफल। मेरे दोस्त आपको क्षेत्रफल कितना दे रखा है भैया? एक सौ चौवालीस वर्ग मीटर दे रखा है। तो मेरे दोस्त ये स्क्वायर हटेगा तो इधर क्या लगेगा? रूट लग जाएगा। तो रूट के अंदर मेरे दोस्त एक सौ चौवालीस की वैल्यू कितनी होती है? आप कहोगे सर बारह होती है। तो मेरे दोस्त इस वर्ग की जो भुजा है ये मेरे दोस्त बारह मीटर, ऑप्शन ए इसका राइट होगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बीस किलोग्राम के डब्बे में चालीस ग्राम की कितनी गोलियां रखी जा सकती है? ऑप्शन आपके सामने है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है मेरे दोस्त। देखिए बीस, सॉरी यहाँ पर आपको चालीस ग्राम दे रखा है और यहाँ पर मेरे दोस्त बीस किलोग्राम दे रखा है। मैं आपसे कहूँगा बताइए दोस्त एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं? आप कहोगे सर एक हज़ार ग्राम होते हैं एक किलोग्राम में। तो मेरे दोस्त बीस में कितने हो गए? तो बीस में मेरे दोस्त हो गए बीस हज़ार ग्राम। तो यहाँ पर आपको कहा है चालीस ग्राम की कितनी गोलियाँ रखी जा सकती है? तो मेरे दोस्त बीस हज़ार के अंदर चालीस का आपको भाग लगाना होगा। तो आपका जो राइट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन बी, पाँच सौ गोलियां है, ये मेरे दोस्त इसका राइट आंसर होगा। पाँच सौ गोलियां है, ये मेरे दोस्त इसका राइट आंसर होगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है आर त्रिज्या वाले गोले का संपूर्ण पृष्ठ क्या होगा? Pi r square, four r square या फोर पाई आर स्क्वायर या सिक्स पाई आर क्यूब, ये आपको बताना है। बिल्कुल गोले का संपूर्ण पृष्ठ आपको ज्ञात करने के लिए मेरे दोस्त फोर पाई आर स्क्वायर ये सूत्र आपको लगाना होगा। अर्थात जो दोस्त ऑप्शन सी बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा है, बहुत अच्छा। और दोस्तों क्षेत्रमिति के जितने भी फार्मूले हैं ना, मैं आपको अभी बता रहा हूं, उनको रीड कर लेना। दो नंबर का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। और जो थीटा वाली सारणी वाली मान है उनको आप कंटेस्ट कर लेना, वहां से आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ज़्यादा लेंथ क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त अट्ठारह पैंतालीस बहत्तर का मस क्या होगा? मस एच सी एफ आप सभी को बताना है, ऑप्शन आपके सामने है। लेकिन मेरे दोस्त ये क्वेश्चन आपके एच डब्ल्यू के लिए है, क्योंकि एल सी एम और एच सी एफ से मेरे दोस्त आपके एग्जाम में संख्या चेंज होती है, लेकिन डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखते हैं आपको ये क्वेश्चन आता है ना या नहीं। अगर आपका इस अगर आप इस क्वेश्चन का अगर राइट आंसर दे देते हो मेरे दोस्त, तो आपका एलसीएम एचसीएफ का क्वेश्चन गलत नहीं होगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, नौ महिलाएं एक काम को इक्कीस दिन में करती है, तो सात महिलाएं उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेगी? डेफिनेटली are you sure ये क्वेश्चन पूछा जाएगा मेरे दोस्त, नोट कर लेना। यहां पर नौ की जगह आपको संख्या चेंज हो सकती है, बाकी तरीका आपको वही लगाना है जो हम अभी आपको बताते हैं। क्वेश्चन कहता है नौ महिलाएं किसी काम को नौ महिलाएं एक काम को इक्कीस दिन में करती है, सात महिलाएं उसी काम को अर्थात एक काम को कितने दिनों में करती है, ये आपको बताना है। तो बस इनको आपको ऐसे मल्टीपल करना है मेरे दोस्त। नौ इंटू इक्कीस बटा सात, सात तिया इक्कीस और नौ तरी सत्ताईस दिन। जो दोस्त ऑप्शन सी बता रहा है सत्ताईस डेज, वो बिल्कुल सही बता रहा है, बहुत अच्छा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त टेन पैंतालीस का मान कितना है दोस्तों? आपके एग्जाम में इस सारणी से मान डेफिनेटली पूछा जाएगा। छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस एन ए नर्सिंग असिस्टेंट के पेपर में दोस्तों ये क्वेश्चन डायरेक्ट इसी प्रकार पूछा गया था। टेन पैंतालीस का मान आप सभी ने राइट आंसर दिया है। जो दोस्तों ऑप्शन बी बता रहा है एक, वो बिल्कुल सही बता रहा है। अगर दोस्तों टेन पैंतालीस का अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आता है तो फिर मेरे दोस्त डेफिनेटली साइन तीस का मान आएगा, तो साइन तीस का मान एक बट्टा दो होता है, इसको आप रट लेना मेरे दोस्त। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, एक रेलगाड़ी 40 किलोमीटर पर हावर की चाल से चल रही है तो 18 सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी, ये आपको बताना है। मेरे दोस्त दूरी बराबर क्या होता है? आप कहोगे सर दूरी बराबर चाल गुणा समय होता है। तो यहाँ पर आपको चाल दूरी दे रखी है 40 किलोमीटर पर हावर, तो इसको आपको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा। तो इसके लिए मेरे दोस्त आपको क्या करना होगा, 40 को आपको किससे मल्टीपल करना होगा, अट्ठारह बटे पाँच से करना होगा। पाँच से चालीस कटेगा आठ बार, और आठ और अट्ठारह का मेरे दोस्त मल्टीपल होता है एक सौ चवालीस। अब आपको वो फार्मूला लगाना है मेरे दोस्त, चाल बराबर क्या होता है, दूरी इंटू समय। समय आपको दे रखा है 18 सेकंड। एक सौ चौवालीस को आप मेरे दोस्त जब 18 से मल्टीपल करोगे तो आपके पास आएगा मेरे दोस्त दो हज़ार पाँच सौ बानवे, दो हज़ार पाँच सौ बानवे मीटर। तो इसका राइट आंसर जो दोस्तों ऑप्शन बी बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा है, बहुत अच्छा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है लोग, यहाँ पर लोग करना मेरे दोस्त लॉन्ग नहीं है भाई, ठीक है। लोग एक का मान कितना होता है, डायरेक्ट आएगा अगर आएगा तो ध्यान रखना, ठीक है, तो याद कर लेना लोग एक का मान है यह जीरो होता है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, किसी संख्या का चालीस प्रतिशत बीस है तो उसी संख्या का पच्चीस प्रतिशत क्या होगा। आपके एग्जाम में परसेंटेज का क्वेश्चन बस इसी लेवल से पूछा जाएगा, या फिर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है अस्सी का अस्सी प्रतिशत कितना होता है, क्योंकि ये जो अभी तेईस फरवरी को एग्जाम हुआ था उसके एग्जाम में इसी प्रकार का क्वेश्चन आया था मेरे दोस्त। देखिए चालीस प्रतिशत किसी संख्या का अर्थात अक्ष का क्या है मेरे दोस्त, चालीस प्रतिशत, प्रतिशत हटाओगे नीचे क्या लगेगा, सौ लगेगा। यह कहता है किसी संख्या का चालीस प्रतिशत क्या है मेरे दोस्त, बीस। तो पहले इस वैल्यू को आपको सोल्व करना होगा। एक जीरो से एक जीरो, दो से दो, दो से सौ कटेगा पचास बार भाई, ठीक है। तो यहां तक का आपका मीटर आ गया भाई पचास। तो इसने कहा है कि तो उस संख्या का, किस संख्या का मेरे दोस्त, इस पचास संख्या का बताना है आपको। इस पचास का पच्चीस प्रतिशत कितना है, तो पचास का पच्चीस प्रतिशत आपको निकालना है। प्रतिशत हटाओगे नीचे सौ लग जाएगा, पचास दुआ सौ और ये दो से पच्चीस कटेगा मेरे दोस्त, साढ़ा बारह प्रतिशत, ऑप्शन ए इसका राइट होगा। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, किसी आयत के लंबाई में दस प्रतिशत की वृद्धि और चौड़ाई में दस प्रतिशत की कमी कर दी जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी या वृद्धि होगी। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है और डायरेक्ट इसको रट लेना मेरे दोस्त, एक प्रतिशत की कमी होगी भाई, ठीक है। दस देखिए मेरे दोस्त सौ बाई था, ठीक है, दस प्रतिशत की वृद्धि एक सौ दस, दस प्रतिशत की कमी नब्बे प्रतिशत हटेगा, नीचे क्या लगेगा, दोनों के सौ लग जाएगा। दो बिंदी से दो बिंदी, दो बिंदी से दो बिंदी, ग्यारह ना निन्यानवे। तो भाई पहले था ये सौ, अब हो गया ये निन्यानवे। तो कितने की यहाँ पर कमी वृद्धि हुई, तो एक प्रतिशत की कमी, ऑप्शन सी इसका राइट होगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है प्यारे, किसी त्रिभुज का एक कोण समकोण है तथा दूसरा कोण पचास डिग्री है, तो तीसरा कोण क्या होगा? मेरे दोस्त त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? आप कहोगे सर एक सौ अस्सी होता है। इसने क्या कहा है, किसी त्रिभुज का एक कोण समकोण है, समकोण कितने का होता है रे भैया, नब्बे डिग्री का होता है, तथा दूसरा कोण है पचास का। तो नब्बे और पचास को काउंट कीजिए भाई, कितना हुआ? आप कहोगे सर ये हो गया नौ और पाँच, कितना हुआ रे भैया, एक सौ हो गया, ठीक है। तो अब देखिए एक सौ अस्सी का होता है टोटल, एक सौ चौवालीस का यहां तक हो गया, कितना कम पड़ा मेरे दोस्त, चालीस। तो तीसरा कोण है ये होगा मेरे दोस्त चालीस डिग्री का। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, एक बट्टा तीन पाई आर, एक बट्टा तीन पाई आर स्क्वायर एच, चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब, दो बट्टा तीन पाई आर क्यूब. ये आपको बताना है बेलन का आयतन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिल्कुल ऑप्शन ए जो बता रहा है पाई आर स्क्वायर एच, वो बिल्कुल सही बता रहा है। दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, शंकु का आयतन होता है, तो मेरे दोस्त शंकु का आयतन होता है एक बट्टा तीन पाई आर स्क्वायर एच। गोले का आयतन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गोले का आयतन होता है चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब, और दोस्तों अर्ध गोले का आयतन होता है दो बट्टा तीन पाई आर क्यूब. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एक आयत का क्षेत्रफल एक सौ अस्सी है और लंबाई अट्ठारह है, तो उसका परिमाप क्या होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है मेरे दोस्त। मैं आपसे कहूंगा बताइए आयत का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है? आप कहोगे सर लंबाई इंटू चौड़ाई होता है। भैया लंबाई आपको दे रखा है अठारह, चौड़ाई आपको निकालनी है, अक्ष मान लीजिए क्षेत्रफल आपको दे रखा है एक सौ अस्सी, तो देखिए अठारह अक्ष बराबर कितना हो गया अरे भैया एक सौ अस्सी हो गया, तो अक्ष बराबर क्या हो गया एक सौ अस्सी बता अठारह, तो आपकी अक्ष की वैल्यू आ गई दस, अर्थात आपकी जो चौड़ाई है यह मेरे दोस्त दस मीटर आ चुकी है। अब आपको कहा है कि उसका परिमाप, आयत का परिमाप क्या होता है, दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई। लंबाई है आपके पास अट्ठारह और चौड़ाई है मेरे दोस्त आपके पास दस, इनको काउंट कर लीजिए, दस और अट्ठारह कितना होता है रे भैया ट्वेंटी एट होता है, अट्ठाईस होता है, तो अट्ठाईस दुआ कितना हो गया छप्पन सेंटीमीटर, छप्पन सेंटीमीटर इसका राइट होगा, ऑप्शन ए नहीं होगा, ऑप्शन ए में स्क्वायर दे रखा है, ऑप्शन डी छप्पन सेंटीमीटर इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्ती, thirty four multiple thirty six multiple शून्य मल्टीपल टेन, तो बराबर आपको मान बताना है। तो देखिए दोस्तों किसी भी संख्या को जीरो से गुणा करोगे तो क्या आएगा भैया, शून्य ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बीस ए प्लस पंद्रह बराबर तेरह ए प्लस तैंतालीस में ए का मान क्या होगा, ये आपको बताना है। क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है मेरे दोस्त।
देखिए एक की वैल्यू को आप एक तरफ कर लीजिए, बीस और तेरह, तेरह इस तरफ आएगा तो माइनस हो जाएगा भैया, तो बीस में से तेरह गया कितना बचेगा, आप कहोगे सर सात ए बचा, ठीक है। ये पंद्रह उस तरफ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो तैंतालीस में से पंद्रह गया कितना बचा रे भैया, अट्ठाईस बचा। तो एक की आपको वैल्यू बतानी है तो अट्ठाईस के अंदर सात का भाग लगा दीजिए, चार आपके पास ए की वैल्यू, ऑप्शन सी जो दोस्त बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा है। नेक्स्ट सेशन के अंदर आपके एग्जाम में मेरे दोस्त पांच क्वेश्चन रीजनिंग के पूछे जाते हैं जो कि अहम भूमिका निभाते हैं। आपकी रीजनिंग मेरे दोस्त ठीक होनी चाहिए, क्योंकि रीजनिंग एक क्वेश्चन रीजनिंग में ऐसा आता है मेरे दोस्त जिसे कोई भी नहीं कर सकता, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा ये बताइए। देखिए मेरे दोस्त ए के बाद में है बी, बी के बाद में है सी, तो सी के बाद में यहाँ पर क्या आएगा, डी आएगा। नौ के बाद में प्लस दो की वृद्धि हुई ग्यारह, प्लस दो की वृद्धि तेरह और प्लस दो की वृद्धि पंद्रह, तो डी और पंद्रह, डी पंद्रह ऑप्शन सी के अंदर दे रखा है, तो ऑप्शन सी इसका राइट होगा। इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कूट भाषा में ई बराबर पाँच, ई एम पी एम्पेयर बराबर छियासठ है तो रिपेयर की कूट भाषा क्या होगी? बहुत ही शानदार लाजवाब क्वेश्चन है मेरे दोस्त। देखिए ई कितने पे आता है, पाँच पे आता है, पर्सन में आपको दे रखा है। उसी प्रकार मेरे दोस्त देखिए यहाँ पर इस संख्या को आपको देखना है, ये जो सभी संख्या है इसका जो कोड है इसको दोस्तों प्लस किया है कोड को, ठीक है ना, कूट भाषा। ई पाँच पे आता है, एम तेरह पे आता है, पी सोलह, I R, I now, are अठारह, ई पाँच। इनको जब आप मेरे दोस्त काउंट करोगे तो सिक्सटी सिक्स आपके पास आएगा। तो उसी प्रकार देखिए आर कितने पे आता है भैया, आर आता है अट्ठारह के ऊपर, आपको ये ध्यान रहना चाहिए। ई पाँच पे आता है, पी मेरे दोस्त सोलह पे आता है, ए एक पे आता है और आई है ये मेरे दोस्त नौ पे आता है और आर है ये अट्ठारह पे आता है। इसको आप जब काउंट करोगे तो ये मेरे दोस्त सिक्सटी सेवन आएगा, अर्थात ऑप्शन ए इसका राइट होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार है और डायरेक्शन से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनने के एक सौ एक प्रतिशत चांस है मेरे दोस्त। क्वेश्चन कहता है मोहन 22 किलोमीटर उत्तर की ओर अपने घर से चला तथा दाईं मुड़कर 15 किलोमीटर चला तथा पुनः दाईं मुड़कर 8 किलोमीटर चला तथा फिर अंत में दाईं मुड़कर 15 किलोमीटर चला, तो बताइए कि मोहन अपने घर से कितनी दूरी पर है। देखिए मेरे दोस्त, दाएं बाएं का अगर आपको अच्छी तरीके से पता है तो मेरे दोस्त जिंदगी में आपका ये क्वेश्चन गलत नहीं होगा। और आप चाहे कितने भी इंटेलिजेंट हो, अगर आपको दाएं बाएं का नहीं पता है तो कितना ही इजी क्वेश्चन से आपका सही नहीं होगा। इसलिए दाएं बाएं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए मेरे दोस्त। देखिए क्वेश्चन कहता है मोहन है ये मेरे दोस्त 22 किलोमीटर जाता है, किस तरफ जाता है भैया, ये जाता है मेरे दोस्त उत्तर की ओर जाता है 22। उसके बाद कहता है कि ये अपने जाने के बाद घर से चला, दाएं मुड़कर ये गया पंद्रह, इधर दाएं मुड़ेगा ये गया भाई पंद्रह, वापिस बोल रहा है पुनः दाएं मुड़कर, पुनः दाएं अर्थात ये नीचे की तरफ मुड़ा और ये आठ किलोमीटर चला तथा फिर वह अंत में दाएं मुड़कर पंद्रह किलोमीटर चला, तो ये इस तरफ चला मेरे दोस्त पंद्रह किलोमीटर। तो आप बताइए कि मोहन अपने घर से कितनी दूरी पर है? तो दो, दोस्तों आप देख सकते हो मोहन है ये अपने घर पर कितनी दूरी पर है, ये बाईस था लेकिन ये मेरे दोस्त आठ वापस भी आ गया है, तो बाईस माइनस आठ कितना बचा, चौदह बचा। तो ऑप्शन ए जो दोस्त बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रिलेशन का है और रिलेशन से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनने के चांस भी है। ए बी की बहन है, सी बी की माता है, डी सी का पिता है, ई डी की माता है, तब ए का डी से क्या संबंध होगा? यह है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप अगर अपने पे लेके करोगे तो ये रिलेशन वाले क्वेश्चन से आसानी से सोल्व हो जाते हैं। देखिए मेरे दोस्त, ए है ये क्या है, बी की बहन है, तो ए को माइनस लगा दीजिए। महिला है तो आपको माइनस लगाना है, पुरुष है तो प्लस लगाना है भाई, ठीक है। सी है ये मेरे दोस्त बी की माता है, सी बी की माता है, माइनस लगा दीजिए। डी सी का पिता है, डी है ये सी का पिता है, तो इसको आप क्या करें, प्लस कर दीजिए। ई डी की माता है, इसको भी आप माता पिता को हमेशा ऊपर एक पीढ़ी के अंदर लिखना है मेरे दोस्त, ठीक है। तो ई है ये क्या है, डी की माता है भाई, ठीक है, डी की माता है। तो इसने क्या कहा है, तब ए का, इस ए का डी से क्या संबंध है, तो आप खुद देख सकते हो मेरे दोस्त, ये इसकी क्या लगेगी, ये इसकी पोती या आप नातिन कह सकते हो, तो ऑप्शन डी इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, राम श्याम से लंबा है लेकिन मोहन से छोटा है, जबकि मोहन मदन से लंबा है, तो इनमें से सबसे लंबा कौन है? बहुत ही अच्छा दिमाग वाला क्वेश्चन है। देखिए मेरे दोस्त, ये हो गया मान लीजिए आप राम, ठीक है, ऐसे सिंबल आपको बनाना है। राम है ये श्याम से लंबा है, अर्थात ये हो गया श्याम, ये राम से लंबा हो गया, लेकिन मेरे दोस्त मोहन से छोटा है। कौन है? राम है, ये श्याम से तो बड़ा है लेकिन ये मोहन से छोटा है, जबकि मोहन मदन से लंबा है। तो मदन को आप चाहे कहाँ पे भी रखिए, लेकिन मोहन है ये लंबा है भाई सबसे। तो इसने पूछा है इनमें सबसे लंबा कौन है, तो सबसे लंबा कौन है? मोहन। ऑप्शन बी इसका राइट होगा। अब मेरे दोस्त आप ईमानदारी से बताइए, आप इन पचास में से कितने क्वेश्चन राइट करते हो? बहुत से लड़के बता रहे हैं अगर आपके फोर्टी प्लस है ना तो आपकी तैयारी वाकई में बहुत ही अच्छी सराहनीय है, और थर्टी एट प्लस है तो भी कोई दिक्कत नहीं है मेरे दोस्त, क्योंकि पेपर में कुछ क्वेश्चन डिफिकल्ट भी थे, हालांकि ज़्यादा क्वेश्चन नहीं थे भाई, ठीक है। तो आप अपने ए आर ओ में कांटेक्ट एक बार जरूर करना और वहां से अपने पेपर को आप कंफर्म कीजिए, ताकि पढ़ने में भी मजा आए और पढ़ाने में भी आनंद आए मेरे दोस्त, ठीक है। बाकी आप सभी इसी जोश और जुनून के साथ पढ़िए मेरे दोस्त, आपका सपना बस कुछ ही दिनों के बाद पूरा होने वाला है, फिर हम ज़रूर मिलेंगे आपसे, ठीक है। तो मिलते हैं आप सभी को वापस नेक्स्ट सेशन के साथ। आप इसी जोश और जुनून के साथ पढ़िए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। खुश रहिए, मस्त रहिए।